हाई अब्रिवान दिस इस भाते इन वेलकर दूमा चानल ड्रीम माच हमने स्टार्ट कियो चाप्टर दाट इस बेंजर ओफ डिस्पर्जन जिसमें हमने रेंज स्टांडर डेविएशन अच्छे से कंप्लीट कर लिया है और टॉपिक स्टार्ट किया हूँ है मीन डेविएश की मतलब ऐसे ग्वेशन करने वाले हैं मीन डेविएशन के जिसमें आपको इंटर्वल्स मिलने वाले हैं बहुत सिंपल ग्वेशन से करें स्टार्ट फिर मीन डेविएशन का टॉपिक भी कंप्लीट हो जाएगा फिर हम नेक्स टॉपिक पे चलेंगे मेजर ओफ लेकिन हम बिल्कुल स्टेप वाई स्टेप चीज़े सामसेंगे तो स्टार्ट करते मीन डेविशन का कौन सा आज कांटिन्यू सीरीज की बात करने वाले हैं बहुत सिंपल है जो फॉर्मला आपके डिस्क्रीट सीरीज में थे वहीं कांटिन्यू सीरीज में रहने वाले है मीन डेविशन दो तरह का होते हैं मीन डेविशन फ्रों मीन और मीन डेविशन फ्रों मीडियन दो तरह का होते हैं कि नहीं होतो जल्दी से बताओ दो दो तरह का होते हैं मीन डेविशन फ्रों मीन और मीन डेविशन फ्रों मीडियन इसका क्या फॉर्मला था? m d x bar मतलब mean deviation from mean क्या formula था जल्दी से बताओ summation f x minus x bar upon n अगर आप mean से mean deviation निकाल रहो discrete series के लिए formula था f x minus x bar upon n same formula for the continuous series जो discrete के लिए किया था असान होगी ना चीज़े और median के लिए क्या था that is summation f x minus m upon and यह simple सा है अगर आपको mean deviation median से निकालना है बहुत simple चीज़े current question start formula थो वही है जो last class में किये थे current question start फिर फड़ा फट से देखो क्या कह रहे calculate mean deviation and its coefficient from the following data वहाँ पे mean deviation निकालने को बोल रख है पर कहीं पे भी mention नहीं कि mean deviation from mean निकालने कि mean deviation from mean अगर तो mention है तो आप of course उसी method से करोगे mean वले से लिखा है तो mean deviation from mean यूज़े करोगे mean deviation from median लिखा है तो वही यूज़े करोगे लेकिन अगर mention नहीं है सिर्फ mean deviation mention है median से निकालने है या mean से निकालने है यह चीज़ अगर mention नहीं है तो आप median वले से निकालोगे अगर तो mention है तो उसी method से करना है जो mention है अगर mention नहीं है कि mean deviation mean वला formula लगाना है कि median वला फिर आप median वला formula यूज़ करोगे यह चीज़ clear है अगर mention नहीं है तो कौन से formula यूज़ करोगे mean deviation from median तो इसमें mention नहीं है कि mean, median को से use करना है तो हम median वाले method से ही काम करने वाले हैं अगर नहीं mention तो किस से निकालना है mean deviation from median से तो फटा-फट से start करते हैं बहुत simple question है जल्दी से कर लेते हैं तो mean deviation का topic हमारा complete हो जाएगा तो देखो calculate mean deviation इस coefficient निकालते हैं size and frequency दे रखी है size के लिए आप यहाँ पर intervals ही लिख लेना size के लिए यहाँ पर intervals ही लिख लेना that will be 100 से 120 20 से 140 140 से 160 फटा-फट से complete कर लेते हैं mean deviation का topic इतना easy है बस ऐसे ही लंबा हो गई है 140 से 160 160 से 180 and 180 से 200 सारी values लिख दे statement सही note करना बहुत जरूरी है right तो सारे मैंने intervals यहाँ पर लिख ली उसके बाद frequency frequency से पहले आप x लिखोगे frequency से पहले frequency note करने से पहले क्या note करोगे x note करोगे जैसे intervals लिखते हैं उसके बाद आपने x लिखना है x क्या होता है इसके mid point पहला interval क्या है 100 से 120 इसका mid point निकालो 100 प्लस 120 divide by 2 220 divide by 2 that will be 110 तो पहले x की value 110 आएगी जब भी intervals हो आपको पहले mid values निकालने होते हैं जिसे हम x कहेंगे formula में x था के नहीं था ज़ल दिसे बताओ x माइनस m इस था या formula में था के नहीं था तो वही हम x माइनस m x तो होना चाहिए न तो हम वही x पहले निकाल रहे हैं इसमें कोई दिक्कत यहाँ पर मैंने क्या निकाल लिया x निकाल लिया कितना आ गया 110 आगे देखते हैं 120, 140 कितना आएगा that will be इसकी बीच में 130 आएगा 150 आएगा 170 आएगा 190 सारी की सारी mid values निकाली मैंने 100 और 120 की बीच में 110 120 से 140 की बीच में 130 आएगा 140 से 160 की बीच में 150 आएगा सारी की सारी mid values मैंने निकाली जिसको x बोलते हैं अब आगे चलते हैं आप क्या note करेंगी frequency that is f note करने वाले हैं कर लेते हैं f note that will be 4, 6, 10, 8, 5 मैंने अब क्या note कर ली सारी की सारी frequencies note कर ली अब चलते हैं formula पर पहले आपने intervals note की intervals का कुछ नहीं पहले अपने उसके साथ x जरूर note करना है मतलब उनकी mid values फिर उसके बाद f note किया that is their frequency अब आगे चलते हैं x आ गया f आ गया अब हम बात करेंगे formula की summation f x minus m पोल एन ये formula है अब ध्यास देखो x चाहिए मिल गया यह रहा मिर पस मुझे m चाहिए तभी तो मैं x minus m निकाल पाऊंगी है ना ध्यास देखो जब भी कोई formula note करते है पहले summation वाली चीज उठाते है summation के अंदर क्या है f x minus m मतला मुझे f वाला column चाहिए x minus m वाला column चाहिए दोनों को multiply करूंगी तभी तो f x minus m आएगा तो f वाला column तो है एक बार x minus m वाला column तो आजे दोनों को multiply करके f x minus m बन जाएगा हमेशा summation के अंदर में चीज बनाते है ये बन गया उसका sum कर दूँगी मुझे summation का answer मिल जाएगा summation का मतलब sum होता है तो पहले x minus m निकाल लेते है x minus m x तो है m नहीं है m होगा तभी तो x minus m निकलेगा समझाई चीज x minus m कैसे निकलेगा x तो है m नहीं है तो पहले m निकाल लेते है तब ही यहाँ x-m निकल पाएगा चीक है m क्या है median बहुत simply निकाल सकते हो median का formula क्या होता है continue series में ध्यान से देखू that is l1 plus n by 2 minus cf upon f into i this is the formula for median यह median का formula है अगर आपके पास intervals हो तो आप median इसी formula से निकालते हो यह बात clear है अगर आपके पास intervals हो median इसी formula से निकलेगा ध्यान से देखना आप l1 क्या है n by 2 क्या है cffi अभी सब समझाते हो ध्यान से देखो पहले तो frequency का sum कर लो आपको n मिल जाएगा किसका frequencies का sum 4 or 6, 10, 10 or 10, 20 28, 28 or 5, 33 तो n की value तो 33 आगई n की value कितनी आगी 33 आगे सबसे पहले आपने जब भी median निकालना होता है n की value निकालोगे clear है चीज जैसी आपने f निकाला साथ में cf भी निकालो median में अगर आपके पास frequency है तो cf cumulative frequency भी निकाले जाती है वो discrete series का question हो continuous series का question हो अगर आप median निकालना चाहते हैं पहले आपके पास frequency दे रखके आपको cf निकालना पड़ता है यह हमने measure of central tendency में भी चीज सीख हुई है तो इसमें आपके पास f है और median पूछ रहे है तो पहले आप cf भी निकालो cf कैसे होता है first वाला same note करते है अगला 6 प्लस 4 10 10 प्लस 10 20 20 प्लस 8 28 28 प्लस 5 33 this is the cf कैसे निकलते है first वाले को as it is note करना फिर आगी इसमें ये add कर दिया ये वला इसमें add कर दिया ये वला इसमें add कर दिया ऐसे करके हमें मल जाता है last answer cf का वही होना चाहिए जो आपके पास n आया था last answer cf का वही होना चाहिए जो आपके पास n आया था दो चीज़े clear होगी median में पहली बात आपके पास जिस भी question में frequency हो चाहे वो discrete हो चाहे continuous series हो आपने cf निकालना ही निकालना है अगर आपको median चाहिए तो दूसरी चीज आज ऐसे ही आपने n निकाला n कैसे निकलता है frequencies के sum से आपने n by 2 calculate करना है क्या calculate करना है n by 2 ध्यान से चीज़े समझते जाओ ये formula से median निकलेगा इस formula में सारी चीज़े ढूढने के लिए l1, cf, f, i हम ये table तयार कर रहे है n मैंने निकाल लिया इसमें cf b है cf b मैंने निकाल लिया ये चीज़ क्लियर है अब ध्यान से देखो अब आपने क्या करना होता है n by 2 निकालना होता है n by 2 क्या हैगा 33 by 2 that is 16.5 आपने पहले formula लिखा आपने cf निकाल लिया उसके बाद आप n by 2 निकालोगे बहुत important चीज़ है ध्यान से समझो ने तो मैं median वाला part skip भी कर सकती थी कि आपने समझा हुआ है लेकिन अब ध्यान से समझो गर आपको नहीं याद कैसी किया था ठीक है हो जाता है जब हम काफी टाइम बाद कोई topic करते है भूल जाते हैं 16.5 देखो कौन सी value 16.5 से बड़ी है और उसके सबसे pass है वो है 20 28 भी बड़ी है 16.5 से लेकिन pass उसके बिल्कुल pass कौन सी है 20 आपने 20 को circle कर लिया इस पूरी row को आप ऐसे कर दो पूरी row है न जो इस 20 के सामने वाली इसको box में डाल दो ये row आपको इस formula में use होने वाली सारी values दे देगा ये row आपको formula में use होने वाली सारी values दे देगा हमने question note किया था xf तक note किया था फिर हमने formula में देखा median चाहिए हमें तो median के लिए formula लगाया median के लिए formula में L1, N, CFE सब चीज़े चाहिए थी तो मैंने पहले cf ही बना लिया फिर मैंने n by 2 calculate करके देखा answer है 16.5 cf में जाके 16.5 के सबसे pass वली value चाहिए वो 20 ले ली इसको column को मतलब इस row को आपने इसे box में डाल दिया अब ये सारी values देदेगा L1 क्या होता है इस box में आने वली value interval का पहले वला interval क्या है 140 से 160 इसके पहले वली value lower limit आपको L1 देदेगी जो आप ये box बनाते हो इसमें जो interval आया उसके पहले वला value मतलब interval की lower limit आपको L1 देदेगी मतलब यहाँ पे जो L1 है वो कितना है 140 है ये बात समझाई जो आप box में डालते हो उस interval की पहले वली value चले आगे आगे क्या चाहिए L1 की बात होगी आप मुझे CF चाहिए और F चाहिए ध्यान से देखना F तो वही होगा जो इस box में आया है that is 10 तो F की value 10 होगी जो इस formula में जाएगी F की value कितनी होगी 10 होगी जो इस formula में जाएगी तो F मिल गया L1 मिल गया आगे चलते हैं that is CF की बात करते है CF वो होता है जो आप box में लायो उससे उपर वाला CF वो होता है जो आप box में बनाया ना आपने उसके उपर वाली value CF में that is 10 ध्यान से देखो LB से रो से मिलने वाला है F भी यहीं से मिलने वाला है CF वो के उपर वाला उठाना है that is 10 I क्या होता है कि इस interval में कितने का difference है 100 से 120 में कितने का difference है 20 का 120 से 140 में कितने का difference है 20 का तो इन में कितने का difference है वो I देता है I is 20 इस formula में use होने वाली सारी values हमें मिल चुकी है इसमें कोई दिक्कत है तो बताओ है कोई दिक्कत तो बताओ है चलें आगे जहां तक समझा आगे अच्छे से बहुत simple questions है बस ध्यान से समझते जाओ अब formula देखो क्या था m is equals to l1 plus n by 2 minus cf upon f into i l1 is that is 140 plus n by 2 n by 2 कितना है था मरपा 16.5 minus cf cf कितना है 10 upon f f कितना है that is 10 cf भी 10 f भी 10 very good i कितना है 20 आ गया बहुत simple 140 plus 16.5 minus 10 6.5 upon 10 बहा 20 है यह 0 से 0 cancel 140 plus 6.5 into 2 that will be 13 तो 153 मेरा median आ गया कोई calculator की जरूरत नहीं पड़ी सारी values मैंने माँ पर डाले ध्याँ से समझो पहले values डाल दी 16.5 में से 10 गया that will be 6.5 यहां लिख दिया into 20 हो रहा था इस पूरी bracket के साथ i multiply हो रहा है मतलब into 20 हो रहा है वो 0 से 0 cancel होगी 6.5 into 2 13 हो गया 14 into 13 153 मतलब जो median है वो 153 आ गया बोलो कुछ tough लग रहा है तो बोलो है कुछ tough tough लगना नहीं चाहिए अगर लग रहा है तो एक बार दुबारा इसको अराम से देखो this is the calculation of median यह formula आपको learn होना चाहिए formula नहीं learn तो अब कर लो frustrate नहीं होते पते क्या होता जब पिछला formula learn नहीं आगे मिल रहा ना मैं लगता हमें क्यों नहीं learn कोई दिक्कत नहीं है अब learn कर लो अब मत भूलना है formula l1 प्लस n बाइ 2 माइनस cf अपोन f into i i से इस ब्रेकिट के साथ है l1 के साथ नहीं है वो 140 लग से चल रहा है ठीक है यह बात क्लियर है अगर मुझे learn हो सकते है तो आपको क्यों नहीं बहुत easy हो सकते है अब formula में क्या चाहिए x-m चाहिए तो निकाले थे x-m बहुत simple है that will be x-m m कितना है 153 x-m कैसे निकलेगा देखो x ये रहा m वो रहा 110-53 minus 43 next देखो 130-153 कितना आएगा जल्दी से देखो minus 23 150-153 minus 3 170-153 यहाँ पाजेगा 7, 1 that will be 17 190-153 that will be 7 आजेगा यहाँ पे और यहाँ पे 337 this is x-m हर एक में से मैंने 153 minus कर दिया इसलिए x की जरूरत होती है mid values की जरूरत होती है अब यह mode में होता है mode का मतलब जो negative है उसको positive में change कर दो positive वालो को कुछ नहीं कहना जो negative है उनको positive में change कर दो that is mode x minus m clear है यह चीज़ इसमें बताओ कोई दिख कर चले आगे x minus m आगया आब क्या चाहिए f x minus m क्योंकि formula में f x minus m था सिर्फ x minus m नहीं था जल्दी से calculate करो f into x minus m मतलब जो f वला column है उसको x minus m वले column से multiply करो जल्दी से कर दो multiply और यहाँ पे लिख दो जल्दी से फिर में से match करना हाँ जी निकाल लिए f x minus m देखो यह यह values 172, 130, 180 यही सारी values आई f वले column को बता हो क्या आ रहा है 661 आ रहा है देखो मैंने करके देखा आप करके देखो 661 आ रहा है कि नहीं आ रहा आ रहा है 661 जल्दी से चेक करो 661 आ रहे अब आगे देखो that is mean deviation from median calculate कर रहे हैं mean deviation from median क्या formula होते है f x minus m upon n that is 661 n की value कितनी आई है n कितना था that is 33 समझाए चीज ये भी निकल गया n भी निकल गया आप करो 661 को 33 से divide that will be 20.030 20.03 भी लिख दोगे कोई रिक्कत नहीं है ये आपके पास mean deviation from median आ गया clear है चीज अगर तो mention है mean deviation from mean median वही निकालना है अगर कुछ mention नहीं है just calculate mean deviation तो आपने mean deviation from median का formula लगाना होता है clear है चीज उसने coefficient भी बूचा था coefficient of mean deviation कैसे निकलते है जो answer आता है उसको median से divide कर दो answer कितना है 20.03 median कितना था 153 कर दो 20.03 को by the median 3 क्या answer आएगा 0.1309 बस ही तक लिख दो 0.1309 that will be the coefficient coefficient कैसे निकलते है जो mean deviation का answer आता है अगर median से निकला है तो median से divide कर दो अगर mean से निकला है तो mean से divide कर दो जिस method से निकलते है उसकी value से divide कर देते है coefficient मिल जाता है ये question complete हो गया ठीके इसी के साथ mean deviation का topic easy था बट मैंने अलग-अलग class में करवाया तैसे individual की लग discrete continuous की आपको अच्छे से clear हो जाए इसमें basically क्या है mean और median आना ज़रूरी है ठीके अगर आपके पास यहाँ mean दे दिया जाता है कि mean से निकालो तो mean से कैसे निकलता है formula mean का formula वही रहेगा that is submission f x minus x bar upon n लेकिन mean कैसे निकलेगा that is submission f x by n same formula रहेगा frequencies और x जो आप mid values से निकालते हैं उनको multiply करके m से divide करो mean मिल जाता और आप mean deviation from mean निकाल पाते आपने क्या करना है जो यह आप mean deviation का topic करो साथ में mean median कैसे निकालते हैं उसके formulas भी लिक लेना यह आपके लिए easy हो जाएगा क्लेरे जीज रेंज हो गया standard deviation हो गया यह आपके बस mean deviation हो गया इस सारे topics अच्छे से हो गया है अब इनको अच्छे से practice करो जो भी जितने भी question है books में करो कोई doubt आता है you can ask in the comment section I will reply छिके I hope you like this video if you like this video do like, share, comment and subscribe to my channel which is remesh thank you so much for watching